नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी में बहुत ही हेल्दी डिश मैंने बनाई है। मतलब ये है पालक और पनीर का चीला। मतलब आप सिर्फ पालक से भी बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन अगर पनीर इसमें ऐड करेंगे तो पूरी तरीके से ये और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी हो जाएगा। मतलब स्पेशली जो बच्चे होते हैं वो पालक खाना नहीं पसंद करते हैं और कई बच्चों को पनीर भी नहीं पसंद होता है, तो आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। और यहाँ पे मैंने जो है ग्रीन चटनी और सॉस के साथ इसको आ, मतलब यहाँ पे डेकोरेट किया है, इसके साथ मैंने टच दिया है। तो ये देखिए, मैं आपको यहाँ पे एक बाइट देख के दिखाती हूँ तोड़ के। ये देखिए, तो मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, मतलब जैसे छोटे बच्चे हो ना तो वो भी खा सकते हैं बहुत आसानी से। तो ये देखिए कितना टेस्टी, मतलब ये बहुत ही टेस्टी बना था। तो इसे बनाना तो बहुत आसान है और मतलब ब्रेकफास्ट में अगर आपको झटपट कुछ बनाना हो ना तो इसे ट्राई कीजिए। तो इसके लिए ले लिया है सबसे पहले एक फ्रेश पालक। मतलब पालक को अच्छी तरीके से यहाँ पे मैंने साफ़ करा, उसके बाद इसको धो लिया है। मतलब जो मार्केट में एक गड्डी पालक मिलती है ना, मतलब जितना एक बंडल बना के देते हैं ये उतना ही पालक है। और इससे आप तकरीबन मतलब बारह से तेरह चीले आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ पे लिया है दो प्याज, दो टमाटर और पाँच से छः हरी मिर्च। प्याज को आप अच्छी तरीके से छील लें और टमाटर को भी और प्याज को भी और हरी मिर्च को भी यहाँ पे बारीक बारीक ही काटना है। तो यहाँ पे जो हरी मिर्च है वो अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दोनों ही प्याज को अच्छे से छील लिया, धो लिया, टमाटर को भी, और उसके साथ ही मैंने क्या किया कि बारीक बारीक जो है वो काट लिया है। तो ये देख सकते हैं आप, हरी मिर्च, टमाटर और प्याज तीनों को ही बिल्कुल बारीक काटा है। अगर हाथ से ना कट रहा हो तो हैंड चॉपर की मदद ले सकते हैं। अब क्या करेंगे कि जो पालक है ना उसको भी बारीक बारीक कट करेंगे। अगर बहुत बारीक आपसे ना काटा जाए तो मैं फिर कहूँगी कि हैंड चॉपर वगैरह का यूज़ कर लीजिए, जो आता है उससे काट लीजिए, लेकिन जितना बारीक काटेंगे ना तो उतना आसान होगा बनाने में। तो आप देख सकते हैं कि पालक भी मैं बिल्कुल बारीक बारीक कट कर रही हूँ। और ये इस तरीके का जो ब्रेकफास्ट है आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, टिफ़िन में पैक करके। तो ये देखिए पालक बहुत ही बारीक कटा है, आप देख सकते हैं, और मैंने हाथ से ही कट किया है। तो चलिए पालक काट के साइड में रखा है। अब उसके बाद यहाँ पे जो जितनी भी चीज़ें मैंने कट करके ली थी वो टमाटर, प्याज और हरी मिर्च, तो उसे भी साइड में रख लिया। और अब मैंने यहाँ पे लिया है पनीर। तो पनीर मतलब ये ढाई सौ ग्राम से थोड़ा कम ही है ये, तो ये दो सौ ग्राम के आसपास पनीर होगा या उससे भी थोड़ा कम हो सकता है। तो आप देख लीजिएगा क्वांटिटी आपको कितनी लेनी है। ऐसा पनीर कुछ ऐसा फिक्स नहीं है कि पनीर की क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए।
paneer के पीसेस को क्यूब्स में रखा है और बहुत छोटे छोटे क्यूब्स में कट किया है। जितना छोटे छोटे क्यूब्स में कट करेंगे ना तो उतना आसानी से मतलब इसको फैलाने के लिए बहुत आसानी होगी। और जो छोटे छोटे पीसेस रहेंगे ना तो जब वो तवे पे जाएंगे तो अच्छे से हल्के हल्के से फ्राई भी हो, मतलब वो सिक जाएंगे, रोस्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि paneer भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो आप देखिए इसको सारे ही Ingredients जो हैं, जो जो मुझे डालने हैं वो मैंने एक थाली में इकट्ठा करके रख लिए हैं। तो चलिए आइए, अब ये सारे जितना भी प्रिपरेशन करना था वो हमने कर लिया है। अब इस यहाँ पे मिक्स करने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा सा पतीला लिया है। आप जो भी कहते हो इसको बड़ा बाउल ले लीजिए, मतलब कुछ भी लिए तो बड़ा ही बर्तन लीजिएगा ताकि आसानी से यहाँ पे मिक्स किया जा सके। तो सारा जो भी पालक था मैंने ऐड कर दिया कि उसके अलावा जो भी यहाँ पे काट के रखा था प्याज टमाटर वगैरह वो भी मैंने यहाँ पे कट करके रख लिया है। और इसके अलावा कोई और सब्जी मत डालेगा क्योंकि इसका जो कॉम्बिनेशन है ना वो बहुत अच्छा है। तो पालक के साथ ना ये paneer जब जाता है ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ बेसन। तो बेसन मैंने यहाँ पे टोटल बारह चम्मच जो होती हैं घर की नॉर्मल जो टेबल स्पून जिसे हम कहते हैं, उस चम्मच से मैंने बारह चम्मच जो है वो टोटल ऐड किया है। आप की यह कीजिएगा ना, पहले थोड़ा सा बेसन लीजिएगा और उसके बाद धीरे धीरे करके ऐड कीजिएगा। अब यहाँ पे ऐड किया है स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच जो है हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा और वन फोर्थ चम्मच जो है मैंने यहाँ पे garam masala लिया है। तो बस सारी चीज़ को पानी डाल के मिक्स करेंगे और यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं होना चाहिए, बहुत थिक भी नहीं होना चाहिए और बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए। तो मतलब बहुत आसानी से फैल भी जाए, तो ऐसा ना हो कि ऐसा लगे कि सिर्फ बेसन बेसन खा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि आप जो मेज़रमेंट है बेसन का वो आप एक साथ बारह तेरह चम्मच मत लीजिएगा, धीरे धीरे करके ऐड कीजिएगा। तो आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बैटर को साइड में रखा है और अब बना लेते हैं यहाँ पे धनिया पुदीने की चटपटी सी चटनी। तो इसके लिए लिया है मैंने ये धनिया, फ्रेश धनिया लिया है, इसको धो के साफ़ कर लिया, उसके बाद ही लिया है। साथ ही मैंने लिया है पुदीना, तो मतलब एक मुट्ठी धनिया और एक मुट्ठी मतलब अपने मुट्ठी के हिसाब से, मतलब अपने हाथ के नाप के हिसाब से ही मैंने यहाँ पे पुदीना लिया है। तो मतलब ऐसा नहीं लगा कि पुदीने का बहुत ज़्यादा टेस्ट आ रहा हो या धनिए का, बहुत बैलेंस था। तो मतलब यहाँ पे ले लिया है इसे भी। अब यहाँ पे लिया है प्याज, तो एक प्याज है, इसे मोटा मोटा काट लिया। एक इंच के आसपास मैंने अदरक लिया है और पाँच हरी मिर्च ली है। आप हरी मिर्च थोड़ा कम भी ले सकते हैं अगर कम तीखा खाना पसंद करते हैं। और तीन से चार जो है वो लहसुन की कलियाँ ली हैं मीडियम साइज़ की। अब यहाँ पे काट रही हूँ एक टमाटर, मतलब कोई भी देसी टमाटर हो या नॉर्मल जो भी टमाटर है आप डाल सकते हैं। अब डालेंगे यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक और आधा नींबू का रस जो है वो यहाँ पे मैंने निचोड़ दिया है। अब लगाएंगे इसमें ढक्कन और इसको अच्छी तरीके से हम पीस लेंगे। पानी डालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ऑलरेडी जो है वो टमाटर में पानी है, पुदीना धनिया में पानी रहता है। तो ये देख सकते हैं आप, इतनी थिक चटनी बनी है। अगर आप चाहें तो चटनी को थोड़ा पतला करना चाहें तो थोड़ा पानी आप ऐड कर सकते हैं। तो बस धनिया, जो धनिया की चटनी है वो रेडी हो गई है। अब ये देखिए कंसिस्टेंसी इसकी। तो बस इसे साइड रख लिया। अब बनाते हैं चीला। तो मैंने यहाँ पे लिया है डोसा वाला जो तवा होता है वही लिया है। उसमें बनाने से आसान रहता है, आसानी से निकल जाते हैं। उसके अलावा आप नॉर्मल भी आप तवे पे बनाएंगे ना तो भी आसानी से निकल जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ग्रीस कर लिया उसको oil से और उसके बाद दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे बैटर को डाला है। उसके बाद हाथ से मैं इस तरीके से फैला रही हूँ। यकीन मानिएगा हाथ बिल्कुल नहीं जले जलेगा, आप बहुत आसानी से इसे फैला सकते हैं। तो ये देखिए धीरे धीरे करके फैलाएंगे ना तो बहुत मोटा नहीं बनेगा, मतलब एकदम सही बनेगा, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला। तो आप देख सकते हैं इक्वली मैंने इसे फैलाया है। गोल करने की कोशिश करिए जितना मुझसे हो सका। बस इसको अब क्या करेंगे, दोनों तरफ पकाएंगे आराम से पलट पलट के। तो क्योंकि यहाँ पे पालक है ना तो थोड़ा सा ये लूज़ लूज़ सा होता है क्योंकि पालक में बहुत ज़्यादा पानी होता है। तो आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ मैंने अच्छे से पकाया है। और अब आपको दिख रहा होगा कि जो पनीर है उसके पीसेस जो है ना वो कितने सुंदर लग रहे हैं वाइट वाइट बीच में, और वो हल्के हल्के से ब्राउन हुए हैं, मतलब सिके हैं, तो उससे भी ना टेस्ट दुगना हो गया है। तो बस इसे निकाल लिया और इसे यहाँ पे इसकी प्लेटिंग करी है। चलिए एक और मैं बना के आपको दिखाती हूँ। तो थोड़ा सा oil लगाया है। अगर आप oil नहीं भी लगाएं ना डोसे तवे में तब भी चलेगा। अगर आप नॉर्मल तवा यूज़ करें तो उसमें थोड़ा सा आप oil लगा लीजिएगा ताकि ना चिपके। तो बस दो चम्मच यहाँ पे, बड़े चम्मच यहाँ पे डाला है और उसको हाथों की मदद से मैं धीरे धीरे करके उसे फैला रही हूँ। गैस की फ्लेम मीडियम रखिएगा, आप थोड़ा सा अगर हाई भी रखेंगे तो ये बिल्कुल नहीं जलेगा। तो बस, लेकिन इसको थोड़ा पकाने में टाइम लगता है। अच्छी तरीके से इसको दबा दबा के प्रेस कर करके ही पकाइएगा। कुछ इस तरीके से प्रेस कर करके पकाएंगे, बिल्कुल कच्चा नहीं रहेगा। तो ये देखिए, और कच्चा भी नहीं है और बहुत क्रिस्पी भी बना है। और देखिए मतलब पनीर तो बहुत ही टेस्टी, मतलब पनीर ने तो बहुत ही ज़्यादा इसका टेस्ट बढ़ा दिया था। देखने में भी सुंदर था, खाने में भी बहुत टेस्टी था। तो ये देखिए, तो मतलब दूसरा भी मैंने यहाँ पे बना के रेडी करा है और साथ ही यहाँ पे तीसरा भी मैंने जो है चीला बना लिया है। तो ये बहुत टेस्टी बना। तो बस ग्रीन चटनी चटनी से मैंने इस तरीके से इसको सर्व किया है। आप जैसे चाहे आप साइड में रखें तो भी खा सकते हैं। और यहाँ पे जो मैंने थोड़ी सी मतलब मेयोनेज़ और सॉस और जो शेजवान सॉस होती है ना, आप चाहें तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं इसकी रेसिपी। तो उसको मिक्स करके यहाँ पे सॉस को डाल दिया है। आप सिर्फ ग्रीन चटनी से भी इसे खा सकते हैं। तो I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe करना ना भूलें। और अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को फॉलो कीजिएगा। आप सभी व्यूअर्स का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।